तो आज के शॉर्ट वीडियो में हम एनर्सी के बारे में देखेंगे इस नाशनल रेजिस्टर ऑप सिटिजन्स 31st August को यानि कि कल ही हम जानते है फाइनल लिस्ट जो है एक रिलीज हो गई है तो अभी करेंटली बहुत होट टॉपिक है एनर्सी तो इट कंटेंस नेम्स अब इंडियन सिटिजन्स और असाम और 1951 में पहली बार नर्सी बनाए गई थी और उस वक्त जरूरत क्या थी नर्सी गया था तो इस्ट पाकिस्तान से काफी माइगरंट्स जो थे वह इंडिया में आ गया थे ठीक है और असाम में बोला जाता है कि सबसे जादा माइगरंट्स आए थे तो अब उसी के लिए उन्हीं को रेकिगनाइस करने के लिए 1951 में पहला नर्सी किया गया था ठीक है और उसे हमें फुल्फिल करना है देन एनार्सी जो अपडेट हो रहा है वो दो आट्स के थो अपडेट हो रहा है Citizenship Act 1955 and Citizenship Registration of Citizens and Issue of National Identity Card Rules 2003 ठीक है और इनका बेसिस क्या है लिस्ट में नाम आने के लिए आपको आपका नाम लेगसी डेटा में होना चाहिए और लेगसी डेटा is the collective list of the NRC data of 1951 and electoral rules up to midnight of 24th March of 1971 ठीक है और अब यह date क्यों लिए 1971 यह मैं आपको अगले slide में जब हम थोड़ा सा timeline को देखेंगे तब explain कर दोंगे और दूसरी बात है कि ऐसी किसी भी व्यक्ति के साथ अपको अपना रिलेशन प्रूव करना है जिसका नाम लेगसी डेटा में है ठीक है अगर आपका खुद का नाम लेगसी डेटा में नहीं है तो किसी ऐसे व्यक्ति के साथ रिलेशन प्रूव कर दो जिसका नाम लेगसी डेटा में है तो आपका नाम NRC में आ सकता है ठीक है तो अभी हम जि Union इन्होंने अपडेट डिमांड किया था एनार्सी का ठीक है अब यह लसी का अपडेट क्यों लमांड किया गया था क्योंकि 1971 में जो इंडो पाक वार था जसमें East Pakistan को लिबरेट करने में और बांगलादेश को establish करने में इंडिया ने help की थी उस वक्त भी बहुत ज़्यादा migrations हुए थे ठीक है और इसी के चलते हुए जो भी illegal migrants थे उनको recognize करना था और उसके लिए आसु ने बोला था that is all Assam Student Union इन्होंने बोला था कि NRC को update कर लेना चाहिए ठीक है तो 1985 में finally Assam Accord बना जिसमें government ने यह agree किया कि हम NRC को update करेंगे ठीक है फिर आते हैं हम जुलै 2019 के तरफ NGO Assam Public Works मू सुप्रीम कोर्ट naming that 41 lakh foreigners are in the states electoral rules 1985 में Assam Accord में हमने promise तो कर दिया था पर NRC की procedure updation की आगे नहीं बढ़ रही थी फिर इस NGO ने बोला कि कि बहुत जादा जो foreigner से वह हमारे electoral रोल्स में राइट वह इंडियन सिटीजन नहीं है तो अब प्रेशर आ जाता है ठीक है तो अब NRC को अपडेट करना ही पड़ेगा तो सेंटर डिसाइड करता है 2010 में कि हमें NRC अपडेट करना है तो बारा पेटा में एक प्रोजेक्ट जो था बारा पेटा और चायगां तो वहां पर प्रोजेक्ट किया पर वहां पर बहुत जादा वाइलन्स हुआ था तो उस वक्त भी इस चीज को अबैंडन कर दिया गया था फिर उसके बाद हम जानते कि 2014 में सुप्रियूम कोट ने बोला था कि नर्सी को अपडेट करना है असाम अकॉड को काफी साल हुए है और फिर अभी फाइनली नर्सी का एक प्रॉपर प्रोसीजर शुरू हुआ बहुत सारे फॉरेनर्स ट्रिब्यूनल एस्टाबिश किये गया है डिटेंशन सेंटर्स एस्टाबिश किये गये थे ठीक है और 2017 म टोटल एपलिकंट्स है ठीक है उसके बाद 2018 में फिर से एक राउंड किया गया और फिर से एक ड्राफ्ट पब्लिश किया गया अब मैक्सिमम लोगों का नाम जो है वो लिस्ट में ले लिया गया था पर 41 लाक लोग फिर भी एक्स्लूटेट थे 2019 में जून में फिर से एक ने गया बाएधी जब रीवेरिफिकेशन के गये थे ठीक है और रीफिकेशन मतलब फ़य होता है एकि गल्ती से अगर प्रوسिजर में कोई भी फोरेंगर जो है वो एडिन लिस्ट लाई गई थी कल ही ठीक है जिन में से अब 19 लाक लोगों के नीम जो है वो excluded है तो इन टोटल अभी जितने भी लोगों ने apply किया था उन में से 19 लाक लोगों के नाम जो है वो list में नहीं है ठीक है वो excluded है अब इन लोगों को एक timeline दी गई है कि 120 days के अंदर आप फिर से apply कर सकते हों आपको फिर से chance दिया जाएगा ठीक है फिर से verify किया जाएगा और अगर आप प्रूफ कर सके with proper credentials तो आपको NRC में लिया जा सकता है ठीक है तो 120 days का time period अभी दिया है और अभी हम ये भी जानते है recently कि हमारे जो external affairs minister है जैशंकर इन्होंने बोल दिया है कि ये NRC जो है वो इंडिया का internal matter है तो ये जितने भी लोग अभी excluded रहेंगे उनको foreigner बोला जाएगा सिर्फ तभी जब उनको foreigner tribunal में प्रूफ कर दिया जाएगा कि ये foreigners है और उसके बार इनका क्या होगा ये अभी तक decide नहीं किया गया है और mostly इनहीं के लिए काफी सारे detention centers जो है वो और खड़े करने पड़ सकते हैं ठीक है तो ये timeline है ठीक है आप इसको एक बार अच्छे से देख लीजें ये मेंस के answer लाइटिंग में facts के तरह काम में आ सकती है देन हम कुछ और related terms इसमें देख लेते हैं dubious voter या पर doubtful voter ये term बहुत जादा चर्चा में रही है फिलाल तो हम इसको देख लेते हैं इनका नाम voters list में तो है इसलिए इनको voter बोला गया है मतलब इनको फ्रेंचाइजी दी गई है बट state government ने इनसे फ्रेंचाइजी निकाल ली क्योंकि other than that voters card या फिर other than their name in the electoral rule उनके पास citizenship प्रूफ करने के लिए और कोई credentials नहीं है इसलिए इनको बोला गया है doubtful voter या फिर dubious voter और फिर इनके उपर foreigners tribunal में trials चलेंगे और फिर determine किया जाएगा कि इनमें से कौन foreigners है और कौन Indian citizens है और basically जितने भी लोगों के नाम excluded है उन सब को foreigner tribunals में try किया जाएगा ठीक है और यहीं हुआ था कि 2011 में और since 1985 when foreign tribunals were set up in Assam till February 28 2019 almost 63-64,000 persons को foreigner declare कर दिया गया है through all these foreigners tribunals ठीक है तो इतना आप NRC के बारे में अगर ध्यान में रख लें तो भी आपको prelims और mains के point of view से answer writing में काफी help हो जाएगे Other than that इसमें आप थोड़ा सा humanitarian point of view डाल सकते हैं कि जिस तरीके से detention centers की conditions बोली जा रहे थी कि एक ही family के जो भी members होते हैं ठीक है उनको अलग-अलग detention camps में रखा जाता है क्योंकि females को अलग लखा जाता है males को अलग रखा जाता है तो जो spouses होते हैं ठीक है वो एक दूसरे से सालों तक मिल नहीं पाते हैं उनको parole नहीं मिलता है permission नहीं मिलती है ठीक है और फिर जो के साथ या उनको अपने mothers के साथ रहने के लिए permission दी जाती है बट जो लड़के होते हैं उनको after six years of age वहाँ पे रहने की permission नहीं होती है तो यह बहुत सारे है वहाँ पे जो भी detention centers में ही बड़े हो रहे है अडल्स हो रहे है उनके लिए proper counseling education है यह यह सारी चीजे भी थोड़ा सा धान देना चाहिए एक basic चीज क्योंकि they are not criminals ठीक है they are just migrants तो यह आप एक थोड़ा सा क्या बोल सकते फिलोसोफिकल philosophical point of view means के answer writing में यूस कर सकते हैं so that is it for the day friends I hope you liked this video and if you did please like share and subscribe to our channel holistic facts thank you